तो आपका जैसा मैं कह रहा था कि आपका इतना कंप्लीट हो चुका है, मॉक टेस्ट दे दीजिए, जितना भी मॉक टेस्ट चौदह मॉक टेस्ट टोटल हो चुके हैं चैनल पर, वो जाके दे दीजिएगा। और अभी मैं प्रायोरिटी में है कि आपका मैं 2013, 14 और 15 का पेपर कल इंग्लिश का करा दूंगा। उसके बाद केमिस्ट्री आपका 2000 आपका 7, 6 और 8, ये तीन साल का पेपर आ रहा है, यानी 60 क्वेश्चंस ये ये दोनों आपका हो जाएगा यूट्यूब पे, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर पूरा केमिस्ट्री का 2006 से 20 तक कर लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। टाइम आठ बजे है रिया आनंद, यहाँ पे आठ बजे फिक्स टाइम है, हर दिन आठ बजे एग्ज़ाम तक, ठीक है। टाइम फिक्स कर दिए, ओके। आ जाने दीजिए सभी को। साइंस का मॉक टेस्ट हो रखा है, जाके चैनल पे कीजिए, मॉडल पेपर छः से सात टेस्ट आपका ले चुके हैं, ठीक है। चेंज टाइम नहीं होगा रितु, आपको इस टाइम पे करना है कीजिए, क्योंकि यही टाइम फिक्स हो चुका है। साढ़े छः में दीपिका भारती मॉक टेस्ट हुआ था हिंदी का, पहली बार PPI Tutorial पे हिंदी नामक सब्जेक्ट भी आपका लिया गया। वैसे तो साइंस इंग्लिश ही होता है, तो पहली बार हम हिंदी कराए हैं चैनल पे मॉक टेस्ट के, हिंदी दिवस पे हिंदी करा दिए, ठीक है। टाइम यही फिक्स रहेगा, जिनको टाइम अनअप्रोप्रिएट लग रहा है तो हम क्या कर सकते हैं, टाइम यही है हमारे पास खाली, नहीं तो फिर सुबह का दो तीन चार पाँच, यानी सुबह का दो तीन चार पाँच बजे खाली है, उस टाइम कोई इंटरेस्टेड है तो बोलिए, ठीक है। चलिए कितने स्टूडेंट आ चुके हैं देख लेते हैं। अभी तक सेवेंटी स्टूडेंट्स आए हैं, टाइम भी चलिए हो चुका है, स्टार्ट किया जाए तब, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो तो लास्ट क्लास में हम लोग कहाँ तक कर लिए थे एक बार चैट में बता दीजिए। लास्ट क्लास में हम लोग क्या किए थे एक बार बता दीजिएगा। लास्ट क्लास में क्या किए थे हम लोग, कौन सा टॉपिक डिस्कस हो गया था, यानी कल। हाँ, S three P O four, S two, ये सब हम आपको बता चुके थे। एस थ्री पी ओ फोर का स्ट्रक्चर्स वगैरह बताने। आज बोले थे कि आपको इलेक्ट्रॉन केमिकल बॉन्डिंग से आपको हाइब्रिडाइजेशन करवाएंगे, डाइपोल मोमेंट करवाएंगे, ये दोनों चीज़ करवाएंगे। और ऑक्सीकरण नंबर निकालना तो लास्ट क्लास में समझा ही रखे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन कर लेते हैं पूरा, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है। स्क्रीन दिख रहा है ना सभी को? स्क्रीन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? एक बार यस टाइप कर दीजिए। पिन तो है, दिख रहा होगा। स्क्रीन दिख रहा है ना? चलिए स्टार्ट करते तब। सबसे पहला आपका टॉपिक है प्रसंस्करण यानी हाइब्रिडाइजेशन। क्या है ये आपका? प्रसंस्करण यानी आपका हाइब्रिडाइजेशन सबसे महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है और इसी टॉपिक से आपका Bihar paramedical में लास्ट तीन वर्षों से क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। सो आपका इसी टॉपिक से लास्ट तीन वर्षों से आ रहे हैं, यानी चैप्टर नंबर फोर का ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है। यानी इस, इस टॉपिक पे आपका, ठीक है, इस टॉपिक पे आपका 2020, 2019, 2018 तीनों वर्षों में आपका क्वेश्चंस आए थे। तो आज डिटेल में पूरा करेंगे। फर्स्ट डे में बस आपको थोड़ा सा बताए थे, आज पूरा डिटेल में इसको करेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है कि 20, 19, 18 तीनों ईयर्स में आपके आए इससे प्रश्न। हाँ, रिकॉर्डिंग करना सही याद दिला दिया, हम तो रिकॉर्डिंग करना भूल गए थे। रुकिए, लगा देते हैं रिकॉर्ड पर। चलिए, रिकॉर्ड हो रहा है अब, यहाँ से आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया। ओके, सो आपका सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, सबसे पहला पॉइंट है कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड, फिर दूसरा है कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, फिर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। सबसे पहले इसमें हम लोग आपका निकालना सीखेंगे सिग्मा एंड पाई बॉन्ड्स, ठीक है, सिग्मा एंड पाई बॉन्ड्स, ठीक है, सिग्मा एंड पाई बॉन्ड्स निकालना हम लोग इसमें सीखेंगे।
अभी भी स्क्रीन दिख रहा है ना? एक बार बता दीजिए, स्क्रीन दिख रहा है ना? स्क्रीन दिख रही है ना? कोई दिक्कत तो नहीं? हाँ ठीक है। सो, एक सेकेंड, एक सेकेंड, चलिए अब दिख रही होगी। जिनको नहीं दिख रही एक बार काट के फिर से रिज्वाइन कर लीजिए। Alpha sigma and pi bonds, ठीक है, सिग्मा और पाई बॉन्ड्स यहाँ पे निकालना सीखना है हमें, ठीक है। सिग्मा और पाई बॉन्ड्स यहाँ निकालना हमें देखना है, ठीक है। तो आपका सबसे पहले सिंगल सिंगल बॉन्ड में आपका क्या रहता है, एक आपका रहता है सिग्मा, ठीक है। डबल बॉन्ड में रहता है एक पाई और एक सिग्मा, और ट्रिपल बॉन्ड में एक पाई, एक पाई और इधर एक सिग्मा, ठीक है। तो आपका टोटल कितना हो गया, पहला वाला में एक सिग्मा, दूसरा वाला में एक सिग्मा एक पाई, और तीसरा वाला में एक सिग्मा और दो पाई, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है आपका, सिग्मा का मतलब सिग्मा बॉन्ड्स, और इसका मतलब क्या हो गया, पाई बॉन्ड, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स से समझते हैं। एग्जाम्पल्स जैसे सी टू एच सिक्स में आपको निकालना है कि कितना सिग्मा और पाई बॉन्ड्स है, ठीक है। तो निकालिए कितना है आपका सिग्मा और पाई बॉन्ड्स, और मैसेज में डालिए, इसमें निकाल के बताइए सिग्मा और पाई बॉन्ड्स कितना रहेगा इसमें। देखते हैं कौन निकाल पाता है। पोल इसका दे दें, स्ट्रक्चर बना देते हैं, थोड़ा आसानी होगा। स्ट्रक्चर बना लिए, एच एच सभी को एच दे दिए, ठीक है। तो कितना होगा इसमें, ऑप्शन ए है सात सिग्मा, ऑप्शन बी है छः सिग्मा, ऑप्शन सी है आपका आठ सिग्मा, और ऑप्शन डी है आपका पाँच सिग्मा, ठीक है। एक दो तीन, ठीक है। अब इस पर पोल दे देते हैं, पोल से थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगता है क्लास। चलिए बताइए तो ए बी सी डी में से आपको बताना है और देखते हैं कौन टॉप करता है।
आपके पास 18 सेकंड्स है। 74 स्टूडेंट्स अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ पे। जल्दी जल्दी दीजिए, सिर्फ 7 सेकंड बचा हुआ है। 6, 5, 4, 3, 2, 1, टाइम्स अप। देखते हैं कौन टॉप किया है। साक्षी पौधा फर्स्ट है, शुभन कुमारी सेकंड और विद्या थर्ड है। ठीक है, ओके, 35 लोगों का सही आंसर आया है। बी ऑप्शंस क्यों चुन रहे थे? बहुत लोगों ने बी ऑप्शंस चुना है। यहाँ पर आप सभी की पोल खुल जाती है जो गलत करते हैं और यस यस कर देते हैं कि हो जाता है, तो यहाँ पोल में आपका पोल खुल जाता है, है कि नहीं? पोल आपका पोल खोल देता है। आइए निकालते हैं। तो देखिए कैसे निकालना है, बहुत इजी है। ये आपका सिंगल सिंगल बॉन्ड है ना, तो मैंने क्या बताया, सिंगल बॉन्ड में आपका, सिंगल बॉन्ड में आपका क्या रहता है, सिंगल बॉन्ड में आपका एक सिग्मा रहता है। ठीक है, तो यहाँ एक सिग्मा, ये भी आपका एक सिग्मा, ये भी आपका एक सिग्मा, ये भी आपका एक सिग्मा, सब सिंगल बॉन्ड से सब सिग्मा हो गए। ऐड कीजिए सभी को, तो 7 टोटल आ रहा है, 7 सिग्मा, तो ए ऑप्शन सही है आपका, आ रहा है कि नहीं? तो बहुत तो इजी क्वेश्चन था, फिर भी 16 स्टूडेंट्स ने बी ऑप्शंस को, यानी 8, ऐसा क्यों, सॉरी 6 सिग्मा को बी ऑप्शंस को दिया, 16 स्टूडेंट्स ने गलत आंसर दिया, क्यों ऐसा हुआ? इतना आसान क्वेश्चंस प्रिया वर्मा भूल गई थी, अब याद कर लीजिए। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। थोड़ा सा हार्ड करते हैं क्वेश्चंस को, थोड़ा सा क्वेश्चंस को हार्ड करते हैं। पैरामेडिकल लेवल का क्वेश्चंस, ये तो आसान था लेकिन फिर भी ये पैरामेडिकल से संबंधित ही प्रश्न था। अब थोड़ा सा करते हैं हार्ड। आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपका सी टू एच फोर। अब बताइए सी टू एच फोर है, ऑप्शन ए इसमें कितना होगा, टू पाई प्लस कितना सिग्मा हो जाएगा, three sigma, three pi plus two sigma. C option हो जाएगा टू पाई टू सिग्मा और D one pi and four sigma. ठीक है, तो आपका पोल अब स्टार्ट करता हूँ। अब पोल से आपका पोल खोलेगा किसका सही किसका गलत। चलिए आंसर दीजिए, टाइम स्टार्ट्स now. आंसर दीजिए जल्दी जल्दी। नौ सेकेंड से आपके पास, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। Times up. प्रियंका उजाला पाल, और ये क्या है? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, यहाँ रेड करने आए हैं क्या जी? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट छापा वापा मारना है क्या यहाँ पे? सही उत्तर आपका होगा ए। आइए देखते हैं कैसे, आइए देखते हैं कैसे होगा। तो आपका ऊपर में देख कर दे रहा हूँ, आपका यहाँ पे कार्बन कार्बन है, एक एच इसको दे दीजिए, एक एच इसको दे दीजिए, और आपस में ये तीन बॉन्ड बनाएगा। तो आपका ये हो गया एक सिग्मा, ये हो गया एक सिग्मा, और ट्रिपल बॉन्ड में तो एक सिग्मा प्लस दो पाई होता ही है, तो आपका एक पाई, एक पाई और बीच वाला एक सिग्मा, तो टोटल कितना हो गया आपका? तीन सिग्मा प्लस टू पाई, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शंस नहीं दिखेगा, बस आपको क्वेश्चंस याद रखना होगा और टिक कर देना। क्वेश्चन स्क्रीन पे दिखेगा, उसके बाद सीधे पोल स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको थोड़ा सा मेमोरी पावर स्ट्रांग रखना होगा। ठीक है, तो हम थोड़ा सा टाइम दे देंगे, उसके बाद आपका पोल स्टार्ट करेंगे कि आप सॉल्व कर पाओ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको टाइम दे देंगे उसके बाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये प्रीवियस ईयर का सवाल था, सी टू एच टू, यानी आपको इसको क्या बोलते हैं? एसिटिलीन। क्या बोलते हैं? एसाइटिलीन। नेम क्या है इसका? कॉमन नेम एसाइटिलीन। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, इस पे हम सबसे, अब ये इसका लास्ट प्रश्न है, इसके बाद नया इस पे प्रॉपर्टी स्टार्ट करेंगे। ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसको अच्छे से सही कीजिएगा, अब बहुत इंपॉर्टेंट है और सही क्वेश्चन है।
सी सिक्स एच सिक्स ये सबसे फेवरेट है। सी सिक्स एच सिक्स यानी आपका बेंजीन, इसमें निकाल के बताइए, ठीक है। सॉल्व कर लीजिए, थोड़ा सा टाइम दे रहे हैं, उसके बाद आपको पोल स्टार्ट करेंगे। सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। सॉल्व कर, सॉल्व कर लीजिए नोटबुक में, ठीक है। हो गया सॉल्व सभी का। चलिए पोल स्टार्ट करते हैं। आंसर नहीं देना है मैसेज में, पोल में देना है, ठीक है। आंसर मैसेज में नहीं डालना है, ठीक है। पोल के बाद आपको डालना है, ठीक है। पोल जब हो जाएगा तब, क्विज हो जाएगा तब, ठीक है, क्योंकि सबका पोल खुलना ज़रूरी है। यहाँ पे ये अच्छा है फीचर इसका। सभी कोई दीजिए आंसर, सभी बच्चे ट्राई करेंगे, सारा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, तुक्का मारिए नहीं आ रहा तो, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, तुक्का मार सकते हो। क्या बात है, आज साक्षी पौधर फॉर्म में है, तीन तीन पोल में फर्स्ट आई है, सेकंड शिवानी महतो और थर्ड है आपके पंकज कुमार। वेरी गुड तीनों को। आइए निकालते हैं इसको, कैसे निकलेगा। सो क्वेश्चंस में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। जिनका डी था वेरी गुड, डी आपका करेक्ट है, ठीक है। कैसे आप देखते हैं, आपका ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है, ठीक, बेंजीन का स्ट्रक्चर है, एच इधर एक, एक एच इधर एक, एच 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 एच, ठीक है। तो बाहर तो छः हो गया आपका, बाहर तो आपका छः सिग्मा हो गया, ये एक दो तीन चार पाँच छः, ये पूरा छः सिग्मा हो गया, ठीक है। अंदर में भी आपका छः सिग्मा हो गया, कलर चेंज करके कर रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, और एक पाई, दूसरा पाई और तीसरा पाई, तो टोटल कितना हो गया आपका? बारह सिग्मा और तीन पाई, करेक्ट? नहीं हुआ तो हम बड़ा स्क्रीन करके भी समझा देंगे डिटेल में। तो बारह सिग्मा और तीन पाई हो गया। नहीं समझ में आया तो बड़ा स्क्रीन पे भी समझा देंगे, देखिए, ठीक है। इसको पूरा डिटेल में ही कर लेते हैं। डिटेल में करेंगे तो इस प्रकार से होगा, डिटेल में कर लेते हैं, ठीक है, ठीक। ये अब सबको एक एक एच दे दीजिए, एक एक एच दे दीजिए, एक एक एच दे दीजिए और एक एक एच दे दीजिए, ठीक है। अब कैलकुलेट करते हैं इस पे, एक सिग्मा, एक सिग्मा, एक सिग्मा, एक सिग्मा, ये आपका एक सिग्मा और एक सिग्मा, ठीक है। फिर आपका तीन, तीन आपका डबल बॉन्ड है, एक सिग्मा एक पाई, ठीक है। फिर आपका एक सिग्मा, फिर एक सिग्मा, फिर एक पाई, फिर एक सिग्मा, फिर यहाँ एक सिग्मा एक पाई, फिर एक सिग्मा। टोटल काउंट करोगे twelve sigma plus three pi, ठीक है। तो ये था आपका, ठीक। तो ये आपका सही उत्तर है, ओके। समझ में आ गया? यस टाइप कर दीजिए चैट बॉक्स में, यस टाइप कर दीजिए, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका सिग्मा और पाई बॉन्ड्स निकालना। अब होमवर्क थोड़ा दे देते हैं सिग्मा और पाई बॉन्ड्स पे, होमवर्क दे देते हैं सिग्मा और पाई बॉन्ड्स पे, ठीक है। होमवर्क लिख लीजिए, होमवर्क में लिख लीजिए H two S O four, H two S O three, ठीक है, सी टू एच फोर, ठीक है, ये तीनों का आपको निकालना है, ओके।
क्योंकि स्ट्रक्चर हम बता दिए थे। H three P O four का भी निकाल दीजिए, क्योंकि लास्ट क्लास में स्ट्रक्चर बताए थे और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। स्ट्रक्चर हम लास्ट क्लास में बताया ना फॉस्फोरिक एसिड का, तो इसका हो जाना चाहिए, ठीक है। बैक चलते हैं हम अपना, ठीक है, ठीक, यहाँ तक तो हो गया, सभी को निकालने आ गया। अब बॉन्ड लेंथ का बात कर लेते हैं, बंध की लंबाई, carbon carbon single bond, carbon carbon double bond, carbon carbon triple bond, तीनों में बात कर लेते हैं, ठीक है। बंध की लंबाई क्या होगी, तो इसको हम लोग अभी डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट क्या हो गया आपका, बंध की लंबाई। तो सबसे पहले बॉन्ड लेंथ लिख लेते हैं, बंध की लंबाई, ठीक। तो इसका कितना होता है, one point three four angstrom. Carbon carbon double bond का कितना रहता है आपका, 1.33 एंगस्ट्रॉम, और ट्रिपल बॉन्ड का कितना रहता है, 1.21 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितना होता है, टेन का पावर माइनस टेन मीटर्स। तो अगर हमको दे रखा है एग्जाम्पल सबका उदाहरण के माध्यम से समझते हैं फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, कि आपका ये दे रखा है सी टू एच सिक्स, यहाँ दे रखा है आपको सी टू एच फोर, यहाँ दे रखा है आपको सी टू एच टू। तो सबसे कम बंध लंबाई किस में होगी, सबसे कम बंध लंबाई शॉर्टेस्ट बॉन्ड लेंथ किस में होगी बताइए। फर्स्ट सेकंड थर्ड में सबसे बंध लंबाई किस में होगी, सी टू एच टू में, सी टू एच सिक्स में, सी टू एच फोर में, किस में होगी? इथेन, इथीन, इथाइन किस में होगी? यस, आपका सबसे छोटा इसमें होगा, ठीक है, सबसे बड़ा ये होगा, ठीक है, क्योंकि ये आपका सबसे छोटा है, यानी 1.21 एंगस्ट्रॉम है। ओके, बात समझ में आया सभी को, क्लियर है? सबसे छोटा सी टू एच टू यानी एसिटिलीन कॉमन नेम आपका सबसे छोटा होगा। और यही आपका प्रीवियस ईयर का प्रश्न था 2020 का, 2019 का, सॉरी 2019 का इसी पे प्रश्न आया था बॉन्ड लेंथ के ऊपर। प्रीवियस ईयर से भी किए होना चैनल पे, पूरा प्रीवियस ईयर डिटेल में करा रखे हैं। 2019 में प्रश्न था ना बॉन्ड लेंथ के ऊपर, यस टाइप कर दीजिए, था ना, यही क्वेश्चन था और यही आपका ऑप्शंस था जो अभी करा है, C six H six, methane, sorry ethene, ethene और इथाइन।
तो उसमें सबसे छोटा कौन था? सी टू एच टू, यानी आपका एसिटिलीन। तो यही क्वेश्चन था आपका। तो यही तो इतना आसान क्वेश्चन पूछा था आपका प्रीवियस ईयर्स में इस टॉपिक से, चैप्टर नंबर फोर यानी केमिकल बॉन्डिंग से। ठीक है, 2020 में था सनाया सानिया आपका लीनियर स्ट्रक्चर्स के ऊपर, उस पर भी हम लोग आते हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट आपका थर्ड आपका पॉइंट है, जो अभी एक स्टूडेंट सानिया ने लीनियर स्ट्रक्चर्स का बात किया, तो उसी पे आ जाते हैं। बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल कितना होता है इसका? लगभग लगभग आप 108 लेके चलो, 9 भी ले सकते हो। इसका 120 डिग्री, 108 डिग्री और 180 डिग्री, ठीक है, यही होता है आपका बॉन्ड एंगल, यानी कार्बन कार्बन के बीच में आपका कितना एंगल्स रहता है। फास्ट फास्ट जो कर रहे हैं हम बहुत फास्ट में यहाँ से रिमूव कर देंगे, ठीक है। फास्ट स्लो यहाँ पे होगा तो फास्ट फास्ट हम रिमूव भी कर देंगे। जिनको बुलेट ट्रेन में चढ़ना हम पहले ही बोलते हैं, हर बार बोलते हैं, जिनको बुलेट ट्रेन पे चढ़ने का शौक है जापान जाइए और वहीं का पैरामेडिकल का एग्ज़ाम दीजिए, जापान का पैरामेडिकल का, Bihar में नहीं, ठीक है। तो बॉन्ड एंगल देख रहे थे हम लोग, 109 भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एवरेज में लेके चलिए। सो बॉन्ड एंगल पे नेक्स्ट पेज पे जा रहे हैं, ठीक है, बॉन्ड एंगल के लिए नेक्स्ट पेज पे जा रहे हैं। वॉइस कट रहा है क्योंकि इट्स रेनिंग आउटसाइड, ठीक है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हैवी बारिश हो रहा है सुबह से, तो हम टावर पे नहीं चढ़ सकते अभी, क्षमा चाहते हैं इसके लिए, बारिश में हम भींग के नहीं पढ़ा सकते, इसलिए मैं टावर पे नहीं चढ़ा हूँ आज, ओके, नहीं तो हम चढ़ जाते टावर पे, ठीक है ना, इसलिए थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए अगर साउंड कट रहा है तो।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। बॉन्ड एंगल डिस्कस कर रहे थे, तो बॉन्ड एंगल में क्या बोले हम, 109 डिग्री, चाहे 8 ले सकते हो, 120 डिग्री और 180 डिग्री। तो क्वेश्चंस कुछ इस प्रकार से आया था कि आपको कार्बन का ऐसे चार यौगिक दे रखा था, ठीक है, चार यौगिक दे रखा था क्वेश्चन में, ठीक। सो आपको एक जगह बीच में ट्रिपल बॉन्ड दे रखा था, एक जगह साइड में दे रखा था, एक जगह दोनों तरफ साइड में दे रखा था, एक जगह डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड दे रखा था। तो इसमें पूछा था रैखिक कौन होगा आपका, यानी लीनियर, यानी स्ट्रेट लाइन 180 डिग्री किसमें होगा। लीनियर का मतलब क्या होता है, सीधा स्ट्रेट 180 डिग्री। तो आपका हम बता चुके हैं single single bond, double bond, triple bond, कौन सा होगा आपका रैखिक, ए बी सी में से बताइए। अभी एच इसमें नहीं डालें, बस इतना पे ही बताइए किसमें होगा, ए बी सी डी में से। पोल स्टार्ट किया जाए, पोल छोड़िए, पोल नहीं स्टार्ट करेंगे। हाँ, तो यहाँ पर आपका सही, आपने सभी ने उत्तर दिया, आपका ए वाला सही होगा, ठीक है। कारण होता है कि जब भी हम किसी भी यौगिक या अणु का आपका बात करते हैं, कंपाउंड या मॉलिक्यूल्स का, तो हमेशा हम लोग उसमें सेंट्रल एटम देखते हैं, ठीक है। क्या देखते हैं, सेंट्रल, जो सेंट्रल पे है, ठीक है, सेंट्रल एटम का बारे में देखते हैं और उसी के आधार पर हाइब्रिडाइजेशन यानी प्रसंस्करण डिसाइड करते हैं कि वो आपका कौन सा होगा। तो इसके लिए आपको पहले ये देखना होगा कि आपका triple bond, double bond, single bond है कहाँ। तो रैखिक पूछा है तो आपको सेंट्रल में आपका 180 डिग्री यानी ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे मात्र एक यौगिक ऐसा है जिसका बीच वाला आपका ट्रिपल बॉन्ड है, बाकी आपका ये भी ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ भी ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, लेकिन हमको सेंटर में देखना है, सेंटर में कहाँ पे है, तो बस इसमें फर्स्ट वाला में, टर्मिनल्स वाले का बात नहीं करना है, ठीक है। ये साइड वाले को क्या बोलते हैं हम लोग, टर्मिनल। तो टर्मिनल क्या है, टर्मिनल को हमको नहीं बात करना है, टर्मिनल से कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उसका सेंट्रल जो एटम है उससे इफेक्ट पड़ता है। तो सेंट्रल एटम यहाँ पे आपका ये है, तो यहाँ सेंटर देख रहे हो तो आपका बस पहला वाला में बीच में है, बाकी सब टर्मिनल है, ठीक है। तो इस वजह से आपका ये हो गया। तो ये था आपका क्वेश्चन 2020 के पैरामेडिकल का, which one is linear structure from the following given compound. तो आपका ये था, एच ऐड कर, कर लेना और जाके प्रीवियस ईयर एक बार 2020 का ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। 2020 का प्रीवियस ईयर कम से कम 2 से 4 बार अच्छे से कर लीजिएगा। हाँ, ये 2020 का है, ठीक है।
ठीक है, तो यही था आपका 2020 का क्वेश्चन इस चैप्टर से। तो आप देखें कि लास्ट तीन ईयर से कैसे क्वेश्चंस पूछ रहा है। अब आ जाते हैं last point, point number four. Point number four है आपका, क्या है पॉइंट नंबर फोर? हाइब्रिडाइजेशन, जो टॉपिक लिखे वही प्रसंस्करण। तो सबका बात कर लेते हैं। हाइब्रिडाइजेशन, इसका क्या होता है? एस पी थ्री, इसका कितना होता है? एस पी टू, इसका कितना होता है? S P three, sorry S P, पता है सभी को? S P three, S P two, S P. अच्छा, एक क्वेश्चन है कि आपका एस पी में आपका सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? S P three, S P two, S P. विद्युत ऋणात्मक कैरेक्टर किस में ज्यादा शो होगा? S P, S P two, S P three किस में बताइए? विद्युत ऋणात्मक तत्व क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा किस में शो होगी? ये मेरे तरफ से क्वेश्चन है। देखते हैं थोड़ा S P D F block आप लोग सही से पढ़े हो कि नहीं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा किस में होगी? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणात्मकता, तो ये सबसे ज्यादा आपका एस पी में होगा। क्यों? कारण क्या है? रीजन, क्योंकि आपका बताइए रीजन क्या है? कौन आपका एस या पी, कौन सा आपका इंपार्ट करता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, एस की पी? हाँ, क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे है इस वजह से। ओके, इस वजह से। हाँ, बॉन्ड लेंथ भी कम है इस वजह से। सारा इसमें गुण जुड़कर एक साथ हम लोग बोलते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा है। तो आपका अगर कंपाउंड हम दे दें, एक कंपाउंड दे दें C two H four, C two H six और C two H two, C six H six, तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड इसमें से कौन सा होगा? कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा होगा बताइए? अच्छा, पोल करें, सोनू निगम बोल रहे सर पोल, ठीक है, लीजिए पोल पे चढ़ जाइए, पोल करते हैं स्टार्ट। पोल होता है आपका स्टार्ट, देखते कौन फर्स्ट करता है।
चलिए टाइम्स अप, देखते हैं इस बार कौन फर्स्ट किया। आज शिवानी महतो, साक्षी पौदर और सुमन कुमारी पूरा फॉर्म में है, यही टॉप कर रही हैं हर सारा पोल, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड इसी तरह सबसे रैपिड आंसर दीजिए, ठीक है। ये केबीसी में जाएंगी तो रैपिड फायर राउंड में होगा, तो साक्षी पौदर और आपका ये एक और स्टूडेंट थी, वो दोनों जीत जाएंगी। हाँ, शिवानी महतो और साक्षी पौदर दोनों। उत्तर सही होगा आपका सी, ठीक है, C two H four, C two H two. Reason क्यों है? क्योंकि एस पी है, एस पी हाइब्रिडाइज्ड है, ठीक है। तो ये था आपका पूरा हाइब्रिडाइजेशन, ठीक। एक अब लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको जो अंत तक आया है, तो हो सकता है इस बार आपको सिस और ट्रांस के ऊपर एक क्वेश्चन दिख जाए। और मैं हमेशा जानते हुए हूँ कि क्लास का एंड में ही कुछ इंपॉर्टेंट बताता हूँ एग्जामिनेशंस पॉइंट ऑफ व्यू से। जो जो लास्ट तक क्लास में रेगुलर रहते हैं, लास्ट तक क्लास करते रोज़, आप सभी जानते हो कि लास्ट में ही हम इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स और कुछ एक्स्ट्रा बताते हैं। तो आज का आपका extra for your upcoming 2021 paramedical examinations के लिए मेरे तरफ से है आपके लिए, वो ये है कि आपका इस बार हो सकता है कि सिस और ट्रांस के ऊपर यानी डायपोल मोमेंट से एक क्वेश्चंस आपका आ जाए इस चैप्टर से, क्योंकि आप देख रहे हो कि 4 साल से सब पे एक एक क्वेश्चंस आ रखा है, तो अब नया क्या पूछेगा, तो नया क्या है आपका डायपोल मोमेंट, ठीक है, ठीक है। डायपोल मोमेंट, डायपोल मोमेंट सभी जानते हैं क्या होता है डायपोल मोमेंट, यस टाइप कर दीजिए। सोनाली राज अच्छा होगा सॉन्ग, कल तो नहीं सुनाए थे, आज सुना देंगे, पहले सही से पढ़ लीजिए तब। देखिए डायपोल मोमेंट क्या होता है ना, डायपोल मोमेंट कोई ज़्यादा हार्ड चीज़ है नहीं। अभी आपको हम बताए थे ना कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब क्या है, अपने तरफ आकर्षित करना इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है। तो अपने तरफ इलेक्ट्रॉन्स को आकर्षित करना, तो जैसे ही आपका बैटरी लो का मेरा आ गया नोटिफिकेशन 10%, ये जैसे आपका अमोनिया है, ठीक है, लोन पेयर के साथ, ठीक है, पांच वैलेंस आपका इलेक्ट्रॉन्स होता है। तो ये अपने तरफ, क्योंकि नाइट्रोजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, नाइट्रोजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है हाइड्रोजन से, तो ये जो शेयर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है अपनी तरफ खींचेगा, अपनी तरफ आकर्षित करेगा। ये जो शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये जो खींचता है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं अपनी तरफ जितना खींच पाता है डाइपोल मोमेंट, तो अपने तरफ चार्ज को खींचता है, उसी को हम लोग बोलते हैं आपका डाइपोल मोमेंट। यानी आपको डाइपोल मोमेंट म्यू, ठीक है, एक ये आपका वेक्टर क्वांटिटी है, तो चार्ज इनटू डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट जो कहिए, तो ये क्या हो गया आपका चार्ज, के चार्ज को अपने तरफ कितना डिस्टेंस तक खींच सकता है या डिस्प्लेसमेंट, उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। और ये डाइपोल मोमेंट है, तो ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। वेक्टर क्वांटिटी पता है ना, डिस्टेंस और मैग्नीट्यूड दोनों रहेगा, ठीक है, मतलब डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों रहेगा, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों रहेगा। सो, ये अपने तरफ जैसे एच सी एल हो गया, ठीक है, इस पे प्लस चार्ज रहता है, इस पे माइनस चार्ज रहता है, ठीक है, तो ये अपनी तरफ प्लस चार्ज को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। क्या होता है, तो इसको साइन को हम लोग इस तरह से शो करते हैं डाइपोल मोमेंट को, ये प्लस चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, तो ये आपका डाइपोल मोमेंट है। अब इसी के ऊपर आधारित आपका न्यूमेरिकल्स नहीं निकालने आता है, इस पे आपका कॉन्सेप्ट के ऊपर आपका क्वेश्चंस आ सकता है आपको, जिसको हम लोग आइसोमेरिज्म चैप्टर यानी जीओसी जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टडी करते हैं क्लास इलेवेंथ में, जिसको हम लोग सिस और ट्रांस बोलते हैं, ठीक है। तो सिस और ट्रांस आपका डाइपोल मोमेंट से आधारित आपका है, इस पे क्वेश्चंस कराते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं questions. Cis butene, trans butene, ठीक है, सिस और ट्रांस ब्यूटीन, यानी ब्यूटीन का आपका ये रहता है, ये आपका एक और ये आपका एक, सिस और ट्रांस बता रहे हैं। तो ऐसा प्रश्न आप लोग देख सकते हो अपना पैरामेडिकल में इस बार सिस और ट्रांस के ऊपर, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, ट्रांस, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ऊपर वाले को सिस, ठीक है, करेक्ट है, समझ में आया? ऊपर वाले को सिस, नीचे वाले को ट्रांस। यस टाइप कर दीजिए, ये स्ट्रक्चर समझ में आया?
ठीक है, यस टाइप कर दीजिए। अब इसको हम एक्सप्लेन करते हैं, क्वेश्चंस कैसे आएगा। जिनको नहीं समझ में आया एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चंस कैसे पूछेगा, तो क्वेश्चंस में आपको ऐसे ही सिस ट्रांस दे रखा होगा और आपको पूछेगा कि किसमें आपका डाइपोल मोमेंट जीरो होगा या जिसमें नहीं होगा। तो अब डाइपोल मोमेंट से संबंधित सवाल आया है, तो डाइपोल मोमेंट आपको कैसे करना है, तो पहले एक नॉर्मल एग्जांपल समझ लीजिए। ये आपका सी सी एल फोर है, कार्बन टेट्राक्लोराइड।